पाकिस्तान वाले जिस चैंपियन्स टॉफी के लिए अपनी एफडी तुड़वार कर तयारी कर रहे हैं वो चैंपियन्स टॉफी उनके यहां से खतम टाटा गुडबाय होने वाली है पाकिस्तान के लिए फुल कंट्रोल पाकिस्तान के लिए खत्रे की बात है? बिल्कुल खत्रे की बात है जितने छोटे मुल्के उनके लिए खत्रे की बात है? पाकिस्तान टीम को पाकिस्तान टीम के जिसे कहना चाहिए रुकावटे खड़ी करेंगे और शायद ये भारत को बात है? पाकिस्तान के अंदर बातरूम नहीं है तब से काफी सदर ट्रॉलिंग हो रही है कि ये वही कौम है जो कहती है? हमने कशमीर पाकिस्तान के जहाद करना है कि मुल्क इंदर बातरूम या कंदर जैटर्म चेर्म को ये जैका क्मेंच है तो पाकिसदानी करी तो एंदिया इस दूखिए चैर्मन को बने चैपीा का तो दबा गंटा भाजिए गाल पाकिसानी बात उन्हीं की सोननी जाती है उन्ही की में सुलराइब को और जUp आईम का चétais चलता है या can Queensland उससे भी जादा डर जैसा का हो गया है इंको वा मेट पीछे पढ़ चुकई एक आप पाकार पाकिस्तान तक फा एक इसरा में लेजिके ओने वाला आई है और दोस्तों उस सुरू होने वाली है जिसमें जैसा को परवल दावेदर माने जा रहा है यहां तक कि इंग्लाइंड और अस्टेले ने भी जैसा को सपोर्ट करी है इसी बात से डर लग गया है उनको पाकिस्तानियों को अगर जैसा आइसी सी के चैर्मेन मनते है तो चैंपियन टोफी पाकिस् चारे है और खुद बनना चारे चैर्मेन आइसी सी के जाकि पाकिस्तान से चैंपियन टोफी सिंसके मतलब इस तरह का परवगंडर फेलारी है यह पाकिस्तानी मीडिया कुछ भी अनासाना बोल रहे है भारत के बारे में इनको भी पता अंदर से कि भारत की टीम नहीं बारत का बेनल अक्वामी क्रिकेट पर कबजे का प्लैन ये तो बड़ी परिशानी की बात है जैशा को चाहिए फुल कंट्रोल और उसके बाद फाइनेंशल इशू पे तो हमने बात की और क्या मसाइल पेश आएंगे पाकिस्तान के लिए खत्रे की बात है बिलकुल खत्रे अपने नॉमिनीज भी देने होंगे कि ये चेयर्मेन के लिए लड़ेंगे लग रहा है कि बिला मुकाबले ही वो मुंतकब हो जाएंगे जैशा और उसके बाद उनका पहला अमल दो तीन अमल मेंसे जो पहला स्टैप होगा एक तो वही होगा कि वो आई सी का सदर जो है वो टेलिविजन राइट की मत में पैसे नहीं मिलेंगे और अगर वह बी सी जो भी ने जनल सेकृट्री आएंगे अगर वो कहेंगे करें जैशा जाय तो अपनी टीम को सपोर्ट करेंगे जो भी और वह बालें कि अगर यहीं कोई और बंदा उसको सम्झाने में बनाने में टाइम लगता है लेकिन जब आएसी के चैर्मन कुछ जैशा होंगे वह तो इस चीज़से डिनाइं करने भी देंगे तो जो भी है ब ख़ी के चेर्मन का जाते पाकिस्दना का वहां पाकिस्दानी किया रहे लिए ला रहे हैं इंडिया इसमें क्या करेगा तो एंडिया अब जेशा तो आइस चेरमन बन गए एक चावधी का तो डबा घॉल और गंटा बाझेगा नविश्तिक जैशा जब पी जेशा जब बोल दिया गे घेशा एकि अस टेलिया इंगलैंड न्यूज़ीरंड इस बोर्ड के हमायत हसल है और मैं चेर्मान बनने के लिए रैडी हूँ अब जब इस तरह के बोर्ड उनके साथ है और पाकिस्तानी चेर्मान हुद कहा रहा है कि बाथरूम नहीं है कोई इंटरनाशनल वारा स्ट्रॉक्चर नहीं है पाकिस्तानी लोग कह रहे थे यह तो इसमें एंडिया क्या करेगा उत्तर तो देख लो फिर तो देख लो फिर एंडिया क्या कर रहा है अगली गेम आप सबको पता मुझे बताने की जुरूरत नहीं है तो यह जो पाकिस्तानी रो रहे हो ना बैटके अब आपको रोना नहीं चाहिए अब आपको जो द्रहले से रोना चाहिए कि एक बार फिर वहीं जाकर बात रुक रही है यह बिल्कुल यह बहुत एहम ख़बर है बारत का बड़े अच्छे से ही आई सी पर कप्ला हो चुका है उस पर तकरीबर चारीबन चालीज रिसर्ट जो है वो हिंदोस्तान के बास चला जाता आया और उनकी तरील यह है कि कि अच्छे साथ जाते हैं कि उनके इस पंदर भांच पहे हैं उनको तो से मुनकों के निस्वत बेड़ जाता है अब रह गई इस पर कप्जा करने की बात तो वो कप्जा तो काफी देश चीजें चुनने में आ रही थी लेकिन ख्याल यह था कि शायद अस्टेरिया और इं और अगर पर किजिए हिंदोस्तान में कोई अगर ना भी हो आई सीजे किसी है मोगे पर तो फिर भी बात उनी की सुनी जाती है उनी की बानी जाती है सब कुछ उनका इसिपका चलता है जो ब्रोड कास्टर आई सीजे को मिलने वाली जो तीन बिलियन डॉलर के नश्रियाती जाएंगे जी बिलकुल बात की है के छोटे मुलकों का तो कोई कोई हाल नहीं है यह करला इसक्रिया है मैं समझता हूं इस वक भी हमाद चोटे मुल्क कुछ खयाल करें क्योंके बोर्ट तो तब का बरापर है अगर चोटे मुल्क है उन्टारे को जाएं और को इतने चोटे मुलक भी तैने पाकिस्टा मुलक ही नहीं है जनुवी अफ्रीका मुलक ही है युजी लेंड मुलक है लेकिन बहुत पुराना यानी जो आई-सी-सी का मेंबर है पाक्सान दे жि के पहले का मेंबर तो आ इंके लोग अपने फुरूप के लिए मुतफिक नहीं नहीं हो सकते तो फिर इनके साथ वही होगा जो कि इस वक्त ये आस्टेलियन अपार बता रहा है। की कोशिश की थी बात करेंगे नमाएंदा खुसी बराय खेल शाहिद हाशमी हमारे साथ माजू रहा है। की होने पर वो मुस्ताफी हो जाए और अगली टर्म के लिए सदर ना बने और भाती ब्राटकास्टर जो पूर्ट क्रिकेट के नश्याती हुकूग जिसके पास है वो अपने तीन बिलियन डॉलर जो चार साला मौहिदा तीन बिलियन डॉलर का है उसको आधा करना चाहता है। यह को कहता है हमें लुकसान है और उसी भाती ब्राटकास्टर ने टी ट्वेंटी वर्ल कप जो भी अमरीका और वेस्ट इंडीज में हुआ भारत मुंतकिल करने की नाकाम कोशिच भी की थी तो अस्टेल्वी अफबार ने भांडा पोड़ दिया है अगर बैनलुकमी क्रिक क्रिक्ट के हुकूक अगर कम कर दिये तो इससे बैनलुकम कांसल है उसके मुकमल कब्जा चाहता है बहाती क्रिक्ट बोर्ट अखबार में दावा किया है पूरा भांडा उसने फोड़ दिया और उसने मताया कि एक वीडियो कांफरेंस आई-सी के हुकाम के दर्म्यान हुई जिस पर उन्होंने तश्वीश का इधार किया है तो अस्टेल भी अखबार में बेनलुकमी क्रिक्ट पर भारत के कब्जे का प्लान और इसका भांडा मुकमल तोर पर ठोड़ दिया है तो अगर कि सदर बन जाते हैं तो एशियाई ममालिक को और बिल्कुस्स पाकिस्तान को भी इसका नुकसान पहुंचेगा शाहिद साब? वो अगली सदारत के लिए अपनी नॉमिनेशन अपनी नामज़द्वी दाखिल करेंगे 27 अजस्ट लेकिन और इंलेंड की मुकमल हमायत है जैशा को इन क्रिक्ट बोर्ट ने मुकमल हमायत की यकीन दानी कड़ाई है जैशा को और एक जफर जैशा अगर सुन्दर मुद्र क्रिब हो गए तो यह भी प्लैन भारत का उबगा कि वो आई सीजी का जुब है वो डुबई से शिफ्ट करके भारत ले जाए और मुकमल कप्से कर जो नहोंने प्लैन बनाया है